देश में इस साल सामान्य मानसून है। केरल में मानसून की शुरुआत जून के पहले हफ्ते यानी 4 जून से हो सकती है। मौसम विभाग ने आज ये अपना ताजा अपडेट दिया है। मौसम विभाग की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक इस साल मार्च से मई की अवधि में प्री मानसून अच्छी बारिश देखने को मिली। देश के कुछ इलाकों में गर्मी से निजात मिलने की संभावना है इससे। हालांकि पश्चिम मध्य भारत, पूर्व और उत्तर पूर्व भारत में तापमान साढ़े चार डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हो सकती है तापमान में, यह अनुमान भी मौसम विभाग की तरफ से आया। सर, और कुछ कहा पूर्वानुमान में?
शुभम, इस साल मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान देने का तरीका बदला है। आमतौर पर मौसम विभाग अपने लॉन्ग रेंज के पूर्वानुमान शुरू करता है और उसके बाद फिर मानसून की तारीख करीब आते आते और भी पूर्वानुमान जारी करता है। पर जो आज मौसम विभाग ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, में दस्तावेज जारी किया है, जो पूर्वानुमान दिया है, ये उसके जो लॉन्ग रेंज के पूर्वानुमान है उसका अपडेट है। लॉन्ग रेंज का पूर्वानुमान का मतलब ये कि जो अनुमान मानसून आने से पहले किया गया था और उसमें दो तीन महत्वपूर्ण बातें समझ में आई हैं। ये आंकड़े आपके सामने आपको करीब स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण आंकड़ा है वो ये जून का है और पहली बार आ, मौसम विभाग ने शुभम केवल जून की भविष्यवाणी की है, जुलाई की बारिश की भविष्यवाणी नहीं की। जुलाई के बारे में क्या कहा है हम आगे बताएंगे। जून में यह माना गया, जून के बारे में बताया है मौसम विभाग ने कि अधिकांश हिस्सों में सामान्य से कम बारिश होगी। इस आंकड़े में जो आपको पीला या हल्का सा हल्का सा पीला हिस्सा दिखाई दे रहा है वो सामान्य से कम बारिश का है, जबकि कुछ हिस्सों में सामान्य बारिश का अनुमान है। मानसून अपने निर्धारित समय से थोड़ा देरी से चार जून को आ रहा है, ये पूर्वानुमान बताता है। और चार जून के बाद जून के महीने में सामान्य से कम बारिश होने का अनुमान है। पूरे मौसम, पूरे मानसून मौसम के लिए दक्षिण पश्चिम मानसून का जो पूर्वानुमान है वो इस स्क्रीन पर दाहिने तरफ है। इसमें अगर आप पुराने अनुमान को देखें तो भारत के अधिकांश हिस्सों में सामान्य, उससे सामान्य कम बारिश होने का अनुमान अपने पहले पूर्वानुमान में, पहले फोरकास्ट में मौसम विभाग ने लगाया था। वो पूर्वानुमान अभी कायम है। अब इसके बाद दूसरी बात आती आती है कि जुलाई और अगस्त के महीनों में क्या होगा शुभम। जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने ही सबसे महत्वपूर्ण मानसून के महीने हैं। उन महीनों के बारे में मौसम विभाग ने कुछ भी स्पष्ट रूप से नहीं कहा है। अगर आप बड़ी सुर्खियों में जाएं तो मानसून सामान्य रहेगा, ये बात दोहराई गई है। मौसम विभाग ने कहा है कि जो पैसिफिक और इंडियन ओशन में समुद्री तापमान में बढ़ोतरी हो रही है, जो सरफेस टेम्परेचर में बढ़ोतरी हो रही है, जो कि एल नीनो का संकेत है, इस पर मौसम विभाग नज़र रख रहा है, जानकारी जुटाने की कोशिश कर रहा है और आईएमडी जुलाई का फोरकास्ट जून के आखिरी हफ्ते में जारी करेगा। यानी इस बार आपको मानसून की जानकारी किश्तों में मिलेगी, एक बार में नहीं मिलेगी, क्योंकि मौसम विभाग को भी यह नहीं पता है कि जून के महीने में केरल के तट पर पहुंचने वाला मानसून उसके आगे किस तरीके का व्यवहार करेगा। और इसलिए बारिश को लेकर जून जुलाई और अगस्त के महीनों की बारिश का अनुमान जुलाई जून के अंत में आएगा। तो ये रहा मानसून का अपडेट जो हमारे सामने आज आया है।